अगर आपको याद हो तो 2003 का वधान सभा चुनाव जिस से पहले तक कालीन मुख्यमंत्री दिग्विजे सिंग बड़ी डींग हाकते हुए कि ये कह रहे थे कि चुनाव मैनेजमेंट से जीते जाते हैं उस वक्त नतीजा क्या हुआ ये सब ही जानते हैं पर लगता है पूर मुख्यमंत्री कमलनाथ अब भी दिग्गी राजा के पुराने जुमले पर ही भरोसा करते हैं वैसे तो कमलनाथ अपने मैनेजमेंट के लिए मशूर हैं इस बार वही मैनेजमेंट वो चुनाव में भी अपलाए करने वाले हैं जिसकी शुरुआत मिजी एजनसियों के सर्वे से हो चुकी है आपको बता दे कि कमलनाथ में सरकार गिर्मे के बाद ही उन सीटों पर सर्वे की कवायच शुरू कर दी थी जहां जहां उप्चुनाव प्रस्तावित थे हाला कि कुछ सीटे उसके बाद भी बढ़ गए जिन पर सर्वे करवाया जा रहा है इन सर्वे के बाद ये नतीजे निकले हैं कि कुछ कमिया अब भी हैं जो कॉंग्रेस की जीव की राह में रोडा बन सकती है इन नतीजों के बाद अब कमलनाथ में मेगा बैठक बिलवाई है इस बैठक में कॉंग्रेस के सारे प्रभारी मौझूद होंगे जिनके सार पाइटी की कम्यों पर चर्चा होगी उन कम्यों को दूर करने के तरीके डियू दे जाएंगे लेकिन सबसे बड़ी जिम्मिदार के दिन्में होगी खबर है कि कमलनाथ पूरे 70 विधायकों को उपचिनाव वाली सीटों पर पैनाथ कर बीजेपी के किलिब इंदी करने वाले हैं इन सीटों पर कारकरता तो एक्टिव होंगे ही साथ ही एक एक सीट पर दो दो विधायक जीत का जिम्मा संभालेंगे इस मास करना पालेंगे